नमस्कार, yogjourney में मैं madhuchoudhary आपका स्वागत करती हूँ। आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, चाहे आपकी एज कुछ भी हो, चाहे आप मेल हैं या फीमेल हैं, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी पावर की जो हम सभी के पास है। वो है हमारे ब्रेन की Healing Power. हमारे शरीर में और मन में जितने भी रोग होते हैं उनमें से 99% रोग हमारे ब्रेन से शुरू होते हैं, हमारे मन से शुरू होते हैं। और जो चीज़ जहाँ से शुरू होती है वहीं से उसे ख़त्म किया जा सकता है। ब्रेन की गलत सोच के कारण शरीर और मन के रोग होने लगते हैं। जब हम स्ट्रेस में होते हैं तो हमें बीपी, हार्ट की प्रॉब्लम, डायबिटीज़ और न जाने क्या-क्या प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। तो आज हम अपनी इसी Healing Power को समझेंगे और अपने जीवन में उसे उपयोग करेंगे। आप सभी ने बहुत से ऐसे उदाहरण देखे होंगे जहाँ पे लोगों को बहुत सी लाइलाज बीमारियाँ हो गई, कैंसर के रोग, किडनी के रोग, जिन्हें डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था कि वो कभी ठीक नहीं हो सकते, लेकिन उनमें से बहुत से ऐसे उदाहरण हैं जो ठीक हुए। ट्रीटमेंट तो सभी का एक जैसा हुआ था, लेकिन उनमें से सभी लोग ठीक नहीं हुए, कुछ लोग हो पाए। और ये वो लोग हैं जिन्हें विश्वास था कि हम ठीक हो सकते हैं। मन की शक्ति, अवचेतन मन की शक्ति। आप अपने शरीर के बारे में, अपने मन के बारे में, अपने आप के बारे में जैसा भी सोचते हैं, उसका सीधा-सीधा प्रभाव आपके शरीर की एक-एक सेल पर पड़ता है। अगर आप पॉजिटिव सोचते हैं तो ठीक वैसे ही, आ, रसायन, वैसे ही केमिकल्स आपके ब्रेन में बहने लगते हैं और वैसा ही असर आपके शरीर पर पड़ता है। अगर आप चिंता करते हैं तो कॉर्टिसोल का लेवल बढ़ जाता है। अगर आप पॉजिटिव सोचते हैं तो सेरोटोनिन का लेवल बढ़ जाता है, डोपामाइन का लेवल बढ़ जाता है। तो आपके शरीर में या मन में अगर कोई भी रोग है तो उसे ठीक करना आपके हाथ में है। डॉक्टर तो अपना काम कर ही रहे हैं, आपका रोल बहुत इम्पॉर्टेंट है। आपको पॉजिटिव सोचना है। अब कई बार ऐसा लगता है कि रोग इतना भयानक है, हम पॉजिटिव कैसे सोचें? हमें दिखाई दे रहा है कि शरीर दिन पर दिन कमज़ोर होता जा रहा है, हम कैसे सोचें कि हम स्वस्थ हैं?
उसका एक बहुत आसान तरीका है। जब आप सुबह सोकर उठते हैं उस वक्त आपका शरीर सोया हुआ होता है, आधी नींद में होता है, आधा जागा होता है, लेकिन आपका अवचेतन मन वो बहुत एक्टिवेट होता है। उस वक्त अगर उसे कोई बात कही जाए तो वो सीधे वहाँ छप जाती है और जो बात आपके अवचेतन मन में छप गई उसे आपका शरीर पूरा करके रहता है, जुट जाता है वो उसे पूरा करने में। तो अगर आप सुबह उठते ही पॉजिटिव अफर्मेशंस बोलते हैं, हेल्थ अफर्मेशंस बोलते हैं, तो इनका सीधा प्रभाव आपके अवचेतन मन पर पड़ता है। और एक और समय होता है जब आपका अवचेतन मन जागृत होता है, रात को सोते समय। सोते समय जो भी आपका लास्ट थॉट होता है वो पूरी रात आपके शरीर और मन पर काम करता है। तो रात को सोने से पहले और सुबह उठते ही अगर आप हेल्थ अफर्मेशंस बोलते हैं तो कोई कारण नहीं कि आप हील ना हो। कहें अपने आप से कि मैं स्वस्थ हूँ, विजुअलाइज करें, अपने आप को देखें स्वस्थ होते हुए, चाहे शारीरिक स्थिति कुछ भी हो, चाहे आप कितना भी बीमार हो, आपको लगातार ये बात अपने आप को कहनी है और अवचेतन मन को ये विश्वास दिलाना है। क्योंकि आपका जो ब्रेन होता है ना, वो असली और नकली में फ़र्क नहीं महसूस करता। अगर आप ये विजुअलाइज कर रहे हैं कि आप बहुत अच्छे से चल फिर पा रहे हैं, एकदम नॉर्मल जीवन जी रहे हैं, और बार-बार जब ऐसा देखते हैं तो आपके ब्रेन को वाकई ये विश्वास होने लगता है कि आप स्वस्थ हैं और आपके शरीर में ऐसे हीलिंग हार्मोन्स बहने लगते हैं कि आप वाकई स्वस्थ होने लगते हैं। यह है आपके ब्रेन की ताकत, यह है आपके अवचेतन मन की शक्ति, और ये हम सभी के पास है। ज़रूरत है इसे प्रयोग करने की। तो चाहे कोई भी बीमारी हो, मैं आपके साथ कुछ हेल्थ अफर्मेशंस शेयर कर दूंगी, आप उन्हें रोज़ाना बोलें, सुबह भी और रात को सोने से पहले। और दिन भर आपको एक और काम करना है, जिस भाग में वो रोग है वहाँ ध्यान लगाते हुए डीप ब्रीदिंग करना है, गहरी सांसें लेनी है। कैसा भी रोग हो, जब आप उस भाग पर ध्यान लगाकर गहरी सांसें लेते हैं तो वहाँ पर एनर्जी का फ्लो होने लगता है, प्राण शक्ति बहने लगती है और उसके कारण आपकी हीलिंग होने लगती है। तो आप अपनी सोच से और अपनी सांसों से कैसा भी रोग हो उसे हरा सकते हैं।
आप करके देखें, आप स्वयं अनुभव कर पाएंगे अपने भीतर छिपी इस शक्ति को। तो ये करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर साझा करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ, ताकि अधिकतम लोगों को इसका लाभ मिल सके। आपका ये छोटा सा कदम बहुत से लोगों के जीवन बचाने में सहायक होगा। अपना ख्याल रखें। नमस्कार।